सब्सक्राइब किजिए निगा निट्स को और बेल आइकॉन को दबा कर दुनिया वरक्त की ताज़ा घबर्याद पाईए सबसे चाहिए अफ्रीका सीरीज से पहले बड़ी खबर दिगज बलेबाज गौतम गंभीर को सकते हैं टीम इंडिया में शामिल भारतिय टीम के दिगज बलेबाज शिखर दवन के टकने की चोट के कारण साउथ आफ्रीका के खिलाफ पांच जनवरी से शुरू होने वाले पहले टेस्ट मैच में खेलना संदिक्द है यह खबर उस वक्त चर्चा का केंडर बन गए जब दवन को रवानगी से पहले लगड़ाते हुए टीम के होटेल में प्रवेश करते हुए देखा गया इस दोरान उनके बायें टकने में पटियान बंधी थी हाला कि AC बीच एक और बड़ी खबर मिल रही है कि शिखर दवन के सीरीज से बाहर होने के बाद गौतम गंभीर को टीम में जगेह दी सकती है साउथ अफ्रीका के दोरे पर जा सकते हैं गंभीर अगर टीम इंडिया के चयनकरताओं को देखे तो शिखर दवन के चोटिल होने के कारण बाहर होने के बाद उनकी पहली पसंद गौतम गंभीर हो सकती है क्योंकि इसका प्रमुख कारण वेहरंजी टूर नायमें के दोरान तीन शतक जड़ दिये थे वहीं उसके बाद अगर चयनकरता की दूसरी पसंद को देखे तो श्रीलंका दोरे पर 82 रनों की पारी खेलने वाले तमिलनाडू के बले बाज अभिनव मुकुंद का साउथ आफरीका दोर पर भेज सकते हैं अगर सूटों की माने तो गौतम गंभीर और अभिनव मुकुंद ये दोनों प्लेयर ही साउथ आफरीका दोरे पर जाने के लिए सबसे बड़ी दावेदारी रखते हैं हाला कि आपुष्ट खबरे तो यह बात निकलर सामने आ रही है कि गौतम गंभीर को साउथ आफरीका दोरे पर ले जाने का विचार किया जा रहा है अगर ऐसा होता है तो गौतम गंभीर के चाहने वाले के लिए काफी बड़ी खबर हो सकती है इसका कारण गंभीर लंबे समय से टीम इंडिया से दूर रहे हैं चोटिल हो चुके दवन का खेलना संदिग्द आपको बता दें शिखर दवन के घुटने में चोट लगने के बाद BCCIA के सीनियर आधिकारी ने कहा कि शिखर दवन के टकने की चोट की जांच की गए और आभी तक फिजियों ने राश्ट्री ये टीम के चयन करताओं को कोई भी रिपोर्ट अभी तक नहीं सौपी है आपको ये विदियो पसंद आया तो शेयर और लाइक कमेंट करेए और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले का थार खबसे हमारे तक प्यांटर अर विए